ही गईज दिस आरतक फ्रम मोडेक्स एक आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करने वालो एक पहुती ताजा ख़बर के बारे में जो कि AMD के तरफ से आ रही है और ख़बर जादा अच्छी नहीं है थोड़ी सी बुरी ख़बर है तो क्या ख़बर है इस चीज एसी PC-related content के अंदर तो डेफिनिट कर आज चानल को सब्सक्राइब साथ ही मतवास बेल ऐकन को भी ताकि हम फीचर में जो भी नहीं डालूँगा मिल जाएगी आप लोगो इसके इंसे नोटिफिकेशन और इस वीडियो को है अभी के लाइक कर दो और चैनल को Windows यूज़ कर रहे हो दिन डेफिनिटली आप अपने सिस्टम को रिस के अंदर डाल रहे हो CDKOffice.com वेबसाइट के अंदर आपको बहुत ही जादा सस्ते प्राइजिस के अंदर Windows 10 Pro की लाइसेंस की देखने को मिल जाती है तो मैं आपको डेफिनिटली रिकमेंड करूँगा इस वेबसाइट को चेकाउट करने के लिए और यहाँ पर जितनी प्राइसेंस है इसके उपर आपको 20% का एक्स्टा डिसकाउंट भी मिलेगा उसके लिए आपको कूपन कोड यूज़ कर रहे है MODX20 फिर जब आप यहाँ से की को बाई कर लोगे फिर आपको जाने Windows 10 Pro की से पर निकल के आई है कि जो इनकी 4000 सीरीज होगी जो की जैन 3 अर्किटेक्चर के उपर बेस्ट होगी यह यार इन्होंने ओफिशल स्टेटमेंट है AMD की तरफ से यह सिर्फ और सिर्फ X570 और B550 मदरबोर्ट को ही सपोर्ट करेंगे भाईया इससे क्या समझे जो existing हमारे X470 औ और जो हमारे B450 मदरबोर्ट है यह राइजन की 4th जनरेशन को सपोर्ट नहीं करेंगे लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जो राइजन की 4th जन होगी वो AM4 सॉकेट के उपर बेस्ट नहीं होगी बेस्ट ही अब जैसे कि मैंने बताया कि X570 मदरबोर्ट के अंदर आप लग तो AMD जो हमको रीजन दिया है वो दिया है BIOS चिप की कैपासिटी लिमिटेशन के रिगार्डिंग जो हमारे existing X470 और जो B450 मदरबोर्ट है उनके अंदर जो BIOS की चिप है उसकी कैपासिटी लिमिटेशन है कुछ यानि की कैपासिटी कम है तो इसका शायद मतलब यह है कि उन पात है जो में AM4 socket मिलेगा फिर से वराइजन की 4 Gen के अंदर बहुत लोग आशा है लगा के बैटे हुए थे कि अपने B450 मदरबोर्ट के अंदर अपने जो CPUs उनको 4 Gen के अंदर तो अफसोस भाई आप ऐसा नहीं कर पा होगे और उसमें से एक मैं भी हूँ तो जो इनके existing X570 मदरबोर्ट से और जो अपकमिंग B550 मदरबोर्ट है इनके अंदर आपको बायोस को अपडेट करना पड़ेगा अगर आपको 4 Gen को चलाना होगा तो B550 Motherboards जो है वो मेरे इसाब से शायद उससे तो पहले ही आएंगे जो 4 Gen होगा उसके launch से शायद पहले ही हो सकता है कि B550 Motherboards को announce कर दिया जाए शायद इसी लिए मैंने जो articles पढ़ें उसके अंदर ऐसा बोला गया है कि B550 Motherboards के अंदर हमको BIOS को update करना पड़ेगा तो यानि कि इसका मतलब यह है कि इससे पहले की 4 Gen launch होगी उससे पहले ही हमारा जो B550 Motherboards है वो शायद market के अंदर आ जाएगा अब ऐसा article कह रहा है कुछ confirm बात नहीं है और बाकी मेरी बानों तो शायद मेरे को भी ऐसे ही लग रहा है कि जो B550 Motherboards होगा वो पहले ही आजाएगा market के अंदर इससे पहले की 4000 सीरीज वो लाँच होगी बाकी अगर आप मेरे चैनल पर थोड़ा सा पहले की अगर आपने कुछ वीडियो उसको फॉलो करा होगा तो मैंने एक आपको वीडियो के अंदर बताया था कि एक XMG का laptop है जिसके अंदर B450 Chipset का Motherboard यूज करा गया है हाँ ये थोड़ा एक स्ट्रेंज सा laptop है जिसके अंदर आपको Desktop CPU देखने को मिलता है B450 Chipset का Motherboard देखने को मिलता है तो मैंने उसके अंदर आपको बताया था कि Official XMG की तरफ से ये खबर आयती उन्होंने statement दीती कि जो हमारा XMG का ये जो laptop है इसके अंदर आपको एक microcode update मिलेगा जिसके बाद आप इस laptop के अंदर जिसके अंदर B450 Motherboard लगा हुआ है आप इसके अंदर इनकी 4000 series को लगा पाओगे AMD की तो वो B450 Motherboard है उसके अंदर update आएगा तो उसके अंदर उनका Ryzen 4000 series का CPU चल जाएगा और ऐसा उन्होंने official statement दिया था XMG ने तो इस चीज़ से हम क्या समझ सकते हैं शायद कुछ ऐसी hopes इस खबर की वज़े से हम बना सकते हैं कि शायद कुछ models के अंदर B450 के जिनके अंदर Bios Chip का साइज है वो शायद मेरे इसाब से बड़ा होगा उन्हीं के अंदर ही update दिया जा सकता है बाकी कुछ पता नहीं कि AMD क्या पता ऐसी कहते हैं कि सारा B450 लाइनप बंद गरो उसके अंदर हम कहीं भी update नहीं देंगे या फिर ऐसा हो सकता है कि जिसकी Bios Chip बड़ी हो जिस-जिस motherboard की उसके अंदर शायद हमें मिल जाए 4000 सीरिस का support हम कुछ कहा नहीं सकते इस चीज़ के बारे में और साथियत कुछ motherboards leak हो है A520 के Asus की तरफ से यानि की A320 का successor होगा यह motherboard और आपको मैं बताना चाहता हूँ क्यूंकि AMD ने Ryzen 3 3100 और 3300X market के अंदर लेके आयते तो उनके हिसाब से इनके पास एक सस्ता सा motherboard नहीं था जो कि out of the box Ryzen की 3rd generation को support करता हो तो इसलिए AMD जो है मेरे हिसाब से शायद A520 motherboard वो Ryzen 3 3100 और 3300X के लिए निकाल रहा है तो ऐसा बताया जा रहा है कि market के अंदर जब 3100 और 3300X जब वो market के अंदर आ जाएंगे उसी टाइम के आसपास ही हम लो को यह motherboard भी market के अंदर देखने को मिल जाएंगे तो अगर आप ऐसा सोच रहे थे कि A320 के अंदर आप लगाओगे अपने 3100 या फिर 3300X को तो शायद ऐसा हो सकते है कि A320 के जगे आप A520 के अंदर लगा लो तो इनकी नई चिपसेट वाले motherboards भी आ सकते हैं लीक होएं तो मेरे साब से आने ही चाहिए मार्किट के अंदर ठीक है एसूस की तरफ से A520 के कुछ लीक्स होए थे motherboard और बाकी तो भाई B450 वालो को तब पत्ता साफ हो चुका है जैसे कि मैंने बता दिया और मैं कुद भाई B450 motherboard यूस कर रहा था B450 Gaming Pro Carbon AC कैर कोई नहीं ले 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 लेंगे फिर अपग्रेड कर लेंगे और क्या ही कर सकते हैं भाई AMD ने बोल दिया है तो हम कौन होते हैं ठीक है तो बस दस्तो फिलाल के लिए से वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो गयर अभी के भी लाइक कर दो तो मैं मिलूँगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर तब तक के लिया थेंक्स वाचिंग